अप्रेंस नमस्कार विल्कम्ट टू ओंडे एक्जाम टार्गेट आप सभी का आपकी अपनी चैनल वनडे एक्जाम टार्गेट पर बहुत-बहुत स्वागत है फ्रेंस हम यहाँ पर यूपिटर 2019 के तयारी कर रहे हैं और उसी क्रम में यूपिटर 2019 के लिए संस्कित का मारा पहला मॉडल पेपर है आप लोगों की काफी रेक्वेस्ट थी और यह एकदम से सेलेबस पर आदा ही थे और इसके question जो है इंतम से exam pattern पे है जिस तरीके से exam में question पूछे जाते हैं और 30 में से आप score करके बताएंगे कि कितना आपका सही है नंबर के according आप अपना अंदाजा लगा सकते हैं खुदको आख सकते हैंगी आप कितने पानी में है यानि कि अब कितना आपकी तयारी बाकी है और कितना भी जोर सोर से आपको जुटना है तो friends आपके feedback पे depend करता है कि मागे ये वीडियो upload करेंगे की नहीं आपके like के बटन से पता चलेगा आप लोग like का बटन जरू प्रिस कीजिएगा और दोस्तों में share करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा चलिए start करेगा ठीक है तो चलिए देख लेते पहला question नीराकारह का विप्री तार्थक शब्द क्या होगा इस थूल साकार आड़ू सार्थक तो option हमारा एक का सही होता है बी सार्थक next question की तरफ चलते है question number 2 गात्रम का परियायवाचक शब्द कौन सा है शरीर अंग बपु वक्र तो दो का हमारा option सही होता है ए शरीर next question number 3 की तरफ चलते है हरस आ का उच्चारण किस पुर्यत्न के अंतरगत आता है हरस आ का किस के अंतरगत आता है बिकलप आप सभी के सामने है बा है अभ्यांतर सम्वरित सम्वरित बा है विवरित सम्वरित तो तीन का हमारा option सही होता है तीन का हमारा option सही होता है बी फ्रेंस यहां पर देखिए हरस्य सवर किसे कहते हरस्य सवर इनके उचारण में कम समय लगता है उनके उचारण समय को एक मात्रा माना गया है जैसे आ, ई, उ, री ये सब हैं ठीक है प्रयत्न किसे कहते हैं प्रयत्न बर्गों का उचारण करते समय मुख के बिभिन भाग कुछ को चेस्टाएं करते हैं इन भागो के उच्चारण करने की चेस्टा को यह प्रत्न कहते हैं ठीक है और समवरित इसमें वायू का मार्ग बंद हो जाता है यह प्रत्न केवल हरस आ के लिए होता है ठीक है अब next question चलते हैं Q4. जीद हातु लोट लकार मध्यम पुरुस एक वचन का रूप क्या होगा? जिग, जग, जय, जस्त. तो चार का हमारा ओप्शन सही होता है C. ठीक. Q5 की तरब चलते हैं. प्रतक होने के अर्थ में किस विभक्ती का प्रियोग होता है? चतूर्थी विभक्ती, पंचमी, तरतिय, सस्टी. तो 5 का हमारा ओप्शन सही होता है B. पंचमी विभक्ती का प्रियोग होता है. Next, Q6 की तरब चलते हैं. संभूय, पद में किस प्रत्य का प्रियोग हुआ है? Q6, लिप प्रत्य का यहां पर प्रियोग हुआ है. 6 का हमारा ओप्शन सही होता है A. अब Q8 की तरब चलते हैं. स्वारी, 7 की तरब चलते हैं. मुनिस रेस्ट पद में कौन सा समास है? तो यहां पे 7 का हमारा ओप्शन कौन सा सही होता है? तो साथ का हमारा ओप्शन सही होता है A. सब्थमी तत्पुरुस का. ठीक है? नेक्स्ट कोशन नमबर 8 की तरब चलते हैं. तक T का पद का संधी विच्छित क्या है? विकल्प आप सभी की सामने है. तो 8 का हमारा यहां पर ओप्शन सही होता है B. ठीक है तत्धन टीका. नेक्स्ट कोशन की तरब चलते हैं. कोशन नमबर 9. आधी हरी में किस उपसर का प्रियोग हुआ है? आधी हरी में किस उपसर का प्रियोग हुआ है? आधा, आधी, आधे, अ. तो 9 में यहां पर कोई विकल्प इससे मैश नहीं कर रहा है, तो यहां पर होगा आधी. ठीक है? तो आधी उपसर का प्रियोग हुआ है. ठीक है? कोशन नमबर 10 की तरब चलते हैं. कोशन नमबर 10 में हरी प्रिया का प्रियायवाची शब्द होगा. हरी प्रिया का प्रियायवाची शब्द क्या होगा? लक्षमी, सरस्वती, यमुना, गंग. तो 10 का हमारा उपसर सही होता है. A. लक्षमी. कोशन नमबर 11 की तरब चलते हैं. इस्था धातू, लट लकार, प्रत्थम, पूरुस, दुई वचन का रूप क्या होगा? तिस्थेव, तिस्थेम. तो 11 का हमारा उपसर सही होता है. B. तिस्थेव. ठीके? कोशन नमबर 12 की तरब आते हैं. सभी स्वरों का आभ्यांतर प्रत्न क्या है? सभी स्वरों का आभ्यांतर प्रत्न क्या है? सम्वरित, अर्ध सम्वरित, विवरित, अर्ध विवरित. तो 12 का हमारा उपसर कौन सा सही होता है यहाँपे? C. विवरित. कोशन नमबर 13 की तरब आते हैं. लेखा पद में कौन सा प्रत्य है? C. यत, गहन, वयप, लिप. तो 13 का हमारा उपसर सही होता है B. कोशन नमबर 14 की तरब आते हैं. बाल के अभ्या मिस्ठानम रोचते में रेखांकित पद में कौन से विवक्ति का प्रियोग है? रेखांकित पद बाल के अभ्या है. तो यहां पर 13 यां, पंचमी, चतूर्थी, सस्टी. 14 का हमारा उपसर कौन से सही होता है? चतूर्थी. एकदम से क्लियर पता चल रहा है, बालक का रूप अगर यादे तो. कोशन नमबर 15 कोशन नमबर 15 रामस टीकते पद में कौन सी संधी है? जशत्व, इस्टित्व, विसर्ग, इस्चित्व. कौन सी संधी है? तो रामस टीकते में आपसर यहां पर 15 का सही होता है, बी. ठीके? अब इस्टित्व संधी में क्या होता है? जब सा के बाद, छोटे सा के बाद ये, खटकोडवाला सा आए, अथुआ सा के बाद टावर्ग आए, टावर यानिक टा, टा, ढडा, अणा आए, तो संधी करते समय सा को, इस छोटे सा को किस में बदल देते हैं? शा में बदल देते हैं, ठीके? तो जैसे आप रामस टीकते में, रामस प्लस टीकते, तो लास्ट में यहां पे सा आया रामस प्लस टीकते का यहां पिट्टा आता है तो किस में बदल गया है यह खटकोड़ वाले शामें ठीके अब इसी का एक्जाम्पल इससे पहले था तट टीका में तो तट प्लस टीका यह भी इस्टितु संदिका था ठीके अब कोश्चिन नंबर 16 की तरफ आते हैं प्रति दिनम पद में कौन्सा समास है कर्मधारे बहुरी अभ्ययई तद पुरुस तो यहां पे सोला का हमारा ओप्सण कौन् ससंझा होता है सि अभ्ययई भासमास कुस्ट लियर है कोश्च नंबर सत्रा कोश्र नमबर सत्रा की तरफ आते हैं पठिता में धातु प्रत्य है कौन सा विकल्ब आप सभी के सामने है पठ प्लस कत्वा पठ प्लस कत पठ प्लस घाई प्लस लिट तो सत्रा का यहाँ पर हमारा option सही होता है B, ठीक है, 17 का हमारा option सही होता है B, फट प्लस कत प्रत्य, next question के चलते हैं, question number 18, घातह का विपरी तार्थक शब्द क्या होगा, घातह का विपरी तार्थक शब्द क्या होगा, हता हत घातक हुताशन प्रति घात, तो 18 का हमारा option सही होगा D. प्रतिक घात ठीक है? अब question number आ जाते हैं 19 की तरफ हसिता पद में कौन सा प्रत्य है? तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर एक चीज़ यहाँ mistake रक्त नहीं होगा केवल कत प्रत्य है यहाँ पर इतना समझे है ठीक है? कत्वा ल्यप यत तो option हमारा सही होता है 19 का A कत प्रत्य हस प्लस कत प्रत्य है तो यह हो जाता है क्या हसिता है? question number 20 की तरफ आते हैं सा तंडुलान ओधनम पच्चती सा तंडुलान सा तंडुलान ओधनम पच्चती रेखांकित पद में किस बिभक्ती का प्रयोग है? रेखांकित पद तंडुलान तंडुलान मतलब चावल को तो प्रत्यमाने दुतिया को तो यहाँ पे किस बिभक्ती का प्रयोग है? उआ है प्रत्म दुतिये त्रतिये चतुर्त तो बीस का हमारा option कौन सा सही होता है बी दुतिये ठीके next question number 21 अनुपस्थिती पद में कौन सा समास है तत्पुरुस कर्मधारे द्युग द्वंद तो 21 का हमारा option सही होता है अब question number 22 की तरफ आते है कश्चित का संधी बिच्चेत क्या होगा 22 विकल्प आप सभी की सामने है तो विकल्प 22 में हमारा कौन सा सही होगा B इसका संधी बिच्चेत कस प्लस चित next 23 राम शब्द के तरतिया एक बच्चन का रूप क्या होगा विकल्प आप सभी की सामने रामे, रामेड, रामम, रामेज, तो राम शब्द की तरतिया एक बचन का रूप होगा यहाँ पर हमारा उप्सन सही होता है रामेड, कैसे, यहाँ पर देखिए, राम शब्द किस तरीके से चल रहा है इसका रूप, एक बचन, दुई बचन और बहु बचन के रूप में रामा है, रामो, रामा, रामम, रामाउ, रामान, रामेड, रामाभ्यम, रामई तुरतिया बिभक्ति एक बचन में क्या रामेड हो गया इसी तरीके से रूप इसका चलता रहता है इस तरीके से इसका रूप चलता है next question की तरफ चलते है question number 24 पठामी पठधातु रूप होता है विकल्प आप सभी के सामने है विकल्प आप सभी के सामने है A, B, C और D में से कौन सा सही है देखिए इसमें अगर पठामी पूछा जा रहा है तो थोड़ा सा इसमें हलका सा mistake है अगर पठामी पूछा जा रहा है तो देखिए यहाँ पे देखिए विकल्प में क्या दिया है पहली बात तो यह लट लकार है लट लकार किसी में नहीं है लेकिन अगर पठामी पूछा जा रहा है तो लट लकार उत्तम पूरुस का एक बचन होगा यहाँ पे जो बहु बचन है यहाँ पे एक बचन करना पड़ेगा अगर पठामी पूछा जा रहा है ठीक है ध्यान दीजिएगा पठामा पूछा जा रहा है तब लट लकार उत्तम पुरुस बहुबचन होगा तो विकल्प के एकोर्डिंग यहाँ पे देखी एक बचन इसको बनाईए अगर पठामी है तो लट लकार उत्तम पुरुस एक बचन यहाँ पे सही होगा और अगर पठामा है तो लट लकार उत्तम पुरुस बहुबचन सही होगा या तो यहाँ पे पठामा बनाईए या तो यहाँ पे क्या लग करिए हमने दोनों कंडिशन आपको बता दी ठीक है बास समझ में आ रही होगी क्लियर है चलिए आगे चलते हैं कोशन नमबर 25 की तरफ 25 का वर्ड का उचारण स्थान क्या है का वर्ड का उचारण स्थान क्या है मुर्धा ताल कंट ओस्ट तो आप्सन हमारा यहाँ पे कौन से सही होता है 25 का हमारा option सही होता है C Cunt ठीक है Next question number 26 की तरफ चलते है आस्टा ध्याई ग्रंथी संबंदित है किस से ब्याकरण से नाट्य शास्त्र से अलंकार से काबिय शास्त्र से तो कौन सा option हमारा सही होता है option यहाँ पर हमारा सही होता है A ब्याकरण से संबंदित है यह आस्टा ध्याई महास पाड़िनी के द्वारा रचित है और ब्याकरण संबंदी बहुत ही महान, सर्वमान, सर्वसेष्ट ग्रंथ है इसमें कुल 8 अध्याई इसलिए इसे आस्टा ध्याई कहा जाता है प्रतेक अध्याय में चार पाद हैं और इन में कुल 3900 चानवे सूत रहें क्लियर है नेक्स्ट कोश्चन की तरफ चलते हैं कोश्चन नमबर 27 अस्टा विल्शती सब्द का अर्थ होता है अस्टा विल्शती सब्द का क्या अर्थ होता है 18, 28, 38, 48 तो 27 का हमार आप्सन कौन सा सही होगा 27 का हमार आप्सन सही होता है 28 होता है ठीके और 18 का क्या होता अस्टा दर्श होता है ठीके और 28 का आप सभी को भी पता चलिए अस्टा विल्शती होता है और 38 का क्या होता है अस्टा तरिंशत होता है और अनतालिस का अस्टा चत्वार इंशत होता है क्लियर हो गया नेक्स चलते हैं कोशिय नमबर ट्वेंटी एट की तरफ पावका शब्द का संदी विच्छेद होता है यहां पर विकल्प आप सभी की सामने पावका, पाप्लस आवका, पावधन अका, पोधन अका तो यहां पर हमारा 28 का उप्षन सही होता है C, पावधन अका और इसमें किस संदी का प्रियोग हुआ है आप सभी बताएगा कॉमेंट सेक्षन में आप सभी से पूछ रहे हैं ठीके इसमें चलिए पावधन अका में आव प्लस आ मिला है आ और आव प्लस आ मिलकर क्या हो जा रहा है आ हो जा रहा है ठीके नेक्स कोश्चन नमबर 29 की तरफ चलते हैं आप सभी को संदी पता चल गई होगी नेक्स 29 जगदीशा में किस सूत्र से संदी हुई है इसमें सूत्र पूछा जा रहा है उस संदी का जो संदी है उसका सूत्र क्या है तोरली मोनस्वारह खरिच जलाम जशुवंते जलाम जशुवंते कौन सा आप्शन हमारा सही होगा 29 का हमारा आप्शन सही होता है डी जलाम जशुवंते ठीके इसका संदे बिच्छेत क्या होगा जगत प्लस इस ठीक है चलिए आगे चलते हैं कोश्चन नमबर 30 संस्कृत के प्रतेक लकार के पुरुस होते हैं कितने 2, 3, 4, 5 ओप्सन हमारा सही होता है 30 का हमारा ओप्सन सही होता है 2, 3 संस्कृत में प्रतेक लकार में 3 पुरुस होते हैं वे मध्यम पुरुस के क्रिया हैं कही जाती है और जिन क्रिया प्रयोग उत्तम पुरुस के कर्ताओं अहम आवाम वयम अत्वआ कर्म के साथ हoty हैं उत्तम पूर उसके क्रियाएं कहीं जाती हैं क्लियर हो गया तो फ्रेंज यह रहे आपके पूरे 30 कोशन बहुत ही इंपोर्टन आपको ब्याख्या के साथ भी हमने आपको समझाया है ठीक है अब आज के सवाल की तरफ आज का सवाल अगर आप लोगों ने क्विज अच्छे से अच्छे से रिप्लाई भी कर पाएंगे आज का सवाल इस्थावर का विप्रीत तार्थक शब्द क्या है पसु खग जंगम भिहग तो आप्सन हमारा एक का कौन सा सही होता है आप लोग कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरू बताइएगा आपके कॉमेंट का और लाइक और एक सेयर अपने वाट्स अप और फेस्बुक पर पेज पर जरूर कीजेगा ठीक है मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुद्बाइन टेक एर थैंक यू सो मच पढ़ते रहे हैं मेहनत करते रहे हैं सफलता जरूर मिलती है इसे के साथी गुद्बाइन